भारत के पड़ोसी देश Nepal में खतरनाक आपदा आई। 3 नवंबर 2023 को Nepal के Jajarkot जिले में जोरदार भूकंप आया। Richter scale पर इसकी तीव्रता 6.4 दर्ज की गई, जिसमें अधिकतम 10 अंक होते हैं। ये बड़ा तेज भूकंप था। ये भूकंप रात पौने बारह बजे Jajarkot जिले से करीब 15 किलोमीटर की गहराई पर आया। भारत के उत्तर प्रदेश, Bihar और Delhi के कुछ हिस्सों में तेज झटके महसूस किए गए। वहीं भारत में 15 सेकंड से अधिक समय तक झटके महसूस होने के बाद नागरिकों ने तुरंत अपने घर खाली कर दिए। भूकंप से संपत्ति को भारी नुकसान हुआ। इसने Nepal में एक सौ सत्तावन लोगों की जान ले ली और 200 से अधिक लोगों को घायल कर दिया। हालांकि भारत में किसी भी तरह की जान माल के नुकसान की कोई रिपोर्ट नहीं आई है। जान में जान आई। Nepal के प्रधानमंत्री पुष्पा कमल दाहाल प्रचंड मेडिकल टीम के साथ घटनास्थल पर पहुंचे। बचाव प्रक्रिया Nepal police और Nepal सेना द्वारा की गई थी। 3 नवंबर 2023 के भीषण भूकंप के बाद अब तक लगभग एक सौ उनसठ झटके दर्ज किए गए हैं। आश्चर्यजनक। भारतीय प्रधानमंत्री मोदी ने भी इस त्रासदी पर दुख जताया और Nepal को हर संभव मदद की पेशकश की है। भारत की 10 करोड़ मूल्य की आपातकालीन राहत सामग्री की पहली खेप 5 नवंबर 2023 को Nepal पहुंची। भविष्य की खेपों में और अधिक राहत सामग्री भेजी जाएगी। प्रधानमंत्री मोदी ने Nepal में किसी भी प्रकार की तत्काल सहायता चाहने वाले भारतीयों के लिए एक हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया है।
तीन नवंबर से पहले Nepal तीन अक्टूबर और 22 अक्टूबर 2023 को भी ऐसे ही तेज भूकंप का सामना कर चुका है। 2015 में Nepal में 7.8 तीव्रता का भूकंप दर्ज किया गया था। ये एक बहुत बड़ा भूकंप था। तीन नवंबर 2023 को आया भूकंप 6.4 तीव्रता का था। 2015 के भूकंप में लगभग 9000 लोग मारे गए। विनाशकारी। हम इस प्राकृतिक आपदा से उनके उबरने की प्रार्थना करते हैं।